राकेश कुमार का मैसेज आ चुका है, सुमित भाई मेरा H S S C A L M government job में सिलेक्शन हो गया, कॉन्ग्रेचुलेसन ब्रो। भत्ता बंद करवाने के लिए एम्प्लॉयमेंट ऑफिस जाना पड़ेगा या ऑटोमेटिक हो जाएगा? जाना ही पड़ेगा दोस्त, आपको भत्ता बंद करवाने के लिए बताना पड़ेगा उनको, उनको इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी आपको, ठीक है। नेक्स्ट है दिलावर जांगड़ा, भाई करनाल डिस्ट्रिक्ट का जनवरी का अलाउंस अपलोड हो गया है। करनाल वालों आपका जनवरी का अलाउंस अपलोड हो गया है, अपना अपना चेक कर लेना। 20 फरवरी को अलाउंस आपका जो है अपलोड हो गया है, ठीक है। ये कल की डेट में उन्होंने भेजा है, तो अपना अपना दिसंबर तक का हिसाब किताब क्लियर हो चुका है, अपना अपना चेकआउट मार लेना। रेनू कुमारी क्या बोलती हैं, एम्प्लॉयमेंट, हेलो भाई मेरा रजिस्ट्रेशन दादरी ऑफिस में है और मुझे 16 फरवरी 2023 को डिबार्ड कर दिया गया था क्योंकि मुझे दो बार काम के मैसेज आए थे, मैंने किए नहीं। अब आप मुझे बताएं कि फरवरी 2024 आ चुकी है, 16 फरवरी को एक साल हो गया है, क्या मुझे वापस स्कीम में लेंगे क्योंकि अभी तक डिबार्ड ही शो कर रहा है। देखो लेंगे, 16 फरवरी तो जाने दो, फरवरी के बाद आएगा मार्च, मार्च के अप्रैल में अपलोड होंगे, ठीक है, समझे? यही तो लॉजिक है इनका। या तो फरवरी में हुए हो, फरवरी इंक्लूड करेंगे या नहीं करेंगे तो वो बात अलग है, ठीक है। मान लो फरवरी इंक्लूड कर ली तो मार्च के, फरवरी के बाद आता है मार्च, मार्च के ऐड होंगे, लेकिन मार्च के तो आएंगे अप्रैल में, अप्रैल में पिछले महीने के अपलो-, अपलोड होते हैं। जैसे कि अभी चल रही है फरवरी चल रही है, तो फरवरी के अभी तो पैसे अपलोड हो ही नहीं सकते, फरवरी के मार्च में जा करके फरवरी के अपलोड होंगे। ऐसे ही आपको अभी 2 मंथ का वेट और करना पड़ेगा, लेकिन आपकी एक एक पैसा आएगा, आप टेंशन मत लेना, ठीक है, सारे पैसे आ जाएंगे, आप वापस से आ जाओगे। सुमित भाई महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट की इंफॉर्मेशन मिली, कुछ एक मंथ हो गया, पूरे पैसे अकाउंट में नहीं आए, अभी तक 5 मंथ का अलाउंस हो रखा है प्लस टू वालों का। नवीन तनवर, ओके जी ओके, एक मंथ हो गया अकाउंट में पैसे नहीं आए हैं। अ, कौन सा महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट, हाँ इनके आए नहीं है अभी, महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट की अपडेट आई नहीं थी, जैसे आएगी हम आपको इन्फॉर्मेशन देंगे सब, ठीक है, ओके। नेक्स्ट है रज्जा खान, अच्छा इनकी प्रॉब्लम मैंने बताई थी, वो ऑटोमेटिक कई बार हो जाता है, अपने आप सॉल्यूशन हो जाएगा, सॉल्यूशन हो गया ब्रो, अपलोड हो गई है सैलरी। हाँ ये तो होना ही था भाई, अपलोड जो हमने आपने भेजा था ना वो अपलोड हो जाएगी, पता था, ये जो है ये अपलोड हो गई, आपकी टेंशन मत लो। ये होता है कई कई बार ऐसे दिखाई दे देता है लेकिन हो जाता है इसके, ओके। राम क्या बोल रहे हैं भाई सुमित, जींद डिस्ट्रिक्ट का मई से भत्ता अपलोड नहीं हुआ है, जींद वालों में काफ़ी प्रॉब्लम चल रही है भाई। जींद का नेट तो चल रहा है ना, आप लोग मेल तो कर रहे हो जींद का नेट का नेट कौन सी कौन सी डिस्ट्रिक्टों का चल रहा है, कौन सी कौन सी का बंद है, प्लीज़ मेरे को कमेंट करके बताना, जिसी को बताओ कौन सी कौन सी डिस्ट्रिक्टों के नेट बंद हैं, कमेंट करके ज़रूर बताना यार। पता है कि उन बच्चों के पास भी वर्क के मैसेज आ सकते हैं, उनके पास कोई भी मैसेज आ सकता है, लेकिन वो अगर चेक नहीं कर पाए तो भाई सिस्टम को जो कमांड दे रखी है वो कमांड अपना काम करेगी, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे आपका नेट बंद हो या ना हो। अगर आपके पास काम के वर्क के मैसेज की डिमांड आ गई, वर्क के मैसेज आ गए और आपने चेक नहीं किया, सस्पेंड हो जाओगे। सस्पेंड होना सबसे बड़ी बात है, डिबार्ड होना अच्छी बात है, लेकिन सस्पेंड होना गलत है। सस्पेंड होने के बाद जब तक वर्क मैसेज नहीं आता तो तब तक आपका भत्ता नहीं आता। डिबार्ड होने के बाद कम से कम टाइम पीरियड तो है एक साल का, लेकिन सस्पेंड के बाद कोई टाइम पीरियड ही नहीं है। अगर आज आप सस्पेंड हो गए तो क्या पता आपका मैसेज पाँच साल में आए, क्या पता एक मंथ में आ जाए, क्या पता आए ही ना। ऐसा होता है। सस्पेंड सबसे बुरा चीज़ है, सबसे जो बुरी चीज़ है वो सस्पेंड है भाई, ठीक है। और डिबार्ड क्या, डिबार्ड का टाइम पीरियड तो आएगा ही आएगा, एक साल तो हो ही होएगी, लेकिन सस्पेंड का कुछ नहीं पता भाई, ये बात ध्यान रखें भाई। लेकिन फिर भी अपनी अपनी कोई बच्चे वीडियो है, ठीक है, देखते रहते हैं, तो जो भी है कोई ना, बहुत जल्दी नेट भी ओपन होगा, सब कुछ ओपन होंगे। ओके दोस्तों।